Hello everyone, welcome to foundation classes. My name is Amit. चलिए आज के सेशन को स्टार्ट करते हैं। देखिए, हमारा जो हिंदी का पेडागोजी सेक्शन है उसकी जो थ्योरी क्लासेस हमने स्टार्ट कर रखी थी वो ख़त्म हो चुकी हैं। हमारा जो सीडीपी का पोर्शन है वो भी मैक्सिमम ख़त्म हो चुका है और हमने मैथ का जो पेडागोजी सेक्शन है उसको स्टार्ट कर रखा है। और जैसा कि मैंने आपको बताया था, जैसे जैसे हमारे सब्जेक्ट कंप्लीट होते जाएंगे ना, हम उनके पीवाईक्यू क्वेश्चंस करेंगे, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस, यानी कि जो 100% आपके ओरिजिनल होंगे, जो एग्जाम के अंदर आए होंगे, ठीक है ना। तो 2011 से लेकर 2023 तक अब तक आपके जितने भी पेपर हुए हैं इस चैनल पर आपको सभी करवाए जाएंगे और अच्छे से डिटेल से करवाए जाएंगे। और आपको भी पता है कि आपकी कितनी भी तैयारी हो, अगर आपने प्रैक्टिस सेट नहीं किए ना तो आपको कहीं ना कहीं लॉस होगा। कभी एक नंबर से कभी दो नंबर से आप 100% आपको कहीं ना कहीं लॉस होगा, आप रह जाएंगे, ठीक है ना। तो इसलिए इन वीडियोस को 100% देखिए और इस पर आपको सभी कंप्लीट करवाई जाएंगी, ठीक है। अगर आप चाहते हैं कि आपको वीडियो टाइम पर मिले तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ठीक है। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है ना तो प्लीज़ वीडियो को शेयर कीजिए और देखते समय लाइक कीजिए। और अगर आपको कुछ डाउट है या आप कुछ सजेशन देना चाहते हैं तो उसको कॉमेंट सेक्शन में 100% बताइए, ठीक है। तो चलिए सेशन को स्टार्ट करते हैं। आपका फर्स्ट क्वेश्चन है भाषा के बारे में कि भाषा स्वयं में भाषा क्या है। फर्स्ट ऑप्शन देखिए। अच्छा, एक चीज़ और आप याद रखना, जब भी आप पेडागोजी करें ना, आप चारों ऑप्शनों को 100% पढ़ना है, क्योंकि यहाँ पर अप्लाइड क्वेश्चन होते हैं और आपको नेगलेक्ट तरीके से आगे बढ़ना है, जैसा मैं बताऊंगा ना उसी तरीके से, क्योंकि ये अप्लाइड क्वेश्चन होते हैं, यहाँ पर चारों ऑप्शन भी सही होते हैं, हमें बेस्ट ऑप्शन को चुनना होता है, ठीक है। इसलिए सभी ऑप्शंस का पढ़ना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है ना। चलिए स्टार्ट करते हैं। आपका फर्स्ट ऑप्शन है संप्रेषण का एकमात्र साधन है। देखिए एकमात्र, यानी कि सिर्फ और सिर्फ संप्रेषण का एकमात्र साधन क्या है, भाषा ही है। तो ये चीज़ आपकी गलत हो गई ना, यानी कि केवल आ गया ना। और मैंने आपको बताया था जिसमें भी केवल आ जाएगा ना वो आंसर वैसे ही गलत हो जाएगा, ठीक है ना। तो संप्रेषण का एकमात्र साधन भाषा ही नहीं है, आप साइन लैंग्वेज से भी तो कॉन्टेक्ट कर सकते हैं ना, आप साइन लैंग्वेज से भी तो एक दूसरे से बात कर सकते हैं। तो इसलिए यह क्या हो गया आपका ऑप्शन गलत हो गया। आगे देखिए, एक नियमबद्ध व्यवस्था है, हाँ ये आपका हो सकता है। आगे देखिए, एक जटिल चुनौती है। भाई नॉर्मल सी बात है, मैंने आपको बताया है, अगर भाषा है ना कभी भी एक जटिल चुनौती नहीं बनेगी, कभी भी समस्या नहीं बनेगी, कभी भी बाधक नहीं बनेगी। ये क्या होगी, आप एक संसाधन के तौर पर इसका यूज कर सकते हो, ये आपकी सहायक होगी। तो ये ऑप्शन भी गलत हो गया। आगे देखिए, एक विषय मात्र है, यह भी क्या है आपका गलत है। भाई विषय मात्र यानी कि भाषा एक सिर्फ और सिर्फ एक सब्जेक्ट थोड़ी ना है। भाई भाषा के बारे में आपको अच्छे से पता है, भाषा हमारे एक दूसरे से बात करने का तरीका है, एक दूसरे से हम कन्वर्सेशन करते हैं भाषा के जरिए, तो सिर्फ और सिर्फ सब्जेक्ट थोड़ी ना है। तो ये भी क्या हो गया आपका गलत हो गया। तो राइट आंसर क्या होगा, आंसर नंबर सेकंड। आगे देखते हैं।
भाषा का प्रयोग केवल पाठ्यपुस्तक में होता है, भाई हो गया ना केवल की वजह से गलत, मैंने बताया ना जहां पर भी केवल आ जाए वो आपका गलत होगा, ठीक है। तो केवल पाठ्यपुस्तक में होता है, गलत हो गया। केवल मुद्रित सामग्री में होता है, ये भी क्या हो गया आपका, गलत हो गया। जीवन के विभिन्न संदर्भों में होता है, हाँ ये आपका सही है। और नेक्स्ट देखिए, केवल परीक्षा में होता है, ये भी क्या हो गया आपका, गलत हो गया। तो राइट आंसर क्या होगा, आंसर नंबर थ्री। और विभिन्न संदर्भों का मतलब क्या है, यानी कि भिन्न भिन्न सिचुएशंस के अकॉर्डिंग, ठीक है ना, भिन्न विभिन्न विभिन्न परिस्थितियों में अगर आप किस तरह से भाषा का यूज करते हैं, ठीक है। आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास। आगे देखिए हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, बच्चे अपने परिवेश से स्वयं क्या करते हैं, भाषा अर्जित करते हैं। बच्चे अपने परिवेश से स्वयं भाषा अर्जित करते हैं, तो इसका निहितार्थ क्या है, यानी कि इसका मतलब क्या है, क्या कहना चाह रहे हैं यहाँ पर। देखिए, बच्चों को समृद्ध भाषिक परिवेश उपलब्ध करवाया जाए, हाँ कहीं ना कहीं सही है भाई। आगे देखिए, बच्चों को केवल लक्ष्य भाषा का ही केवल आ गया, नॉर्मल सी बात है, आपका आंसर गलत हो गया। आगे देखिए, बच्चों को अत्यंत सरल भाषा का परिवेश उपलब्ध करवाया जाए, नहीं भाई अत्यंत सरल भाषा का क्यों करवाएंगे आप, नॉर्मल सी बात है, बच्चों को कुछ सिखाना है ना, तो आप एकदम सरल चीजें थोड़ी ना दोगे बच्चों को। आगे देखिए, बच्चों को बिल्कुल भी भाषा न पढ़ाई जाए, नॉर्मल सी बात है, गलत है। तो हमारा राइट आंसर क्या होगा, आंसर नंबर वन, यानी कि बच्चों को समृद्ध भाषिक परिवेश उपलब्ध करवाया जाए। भाषा अर्जन का मतलब होता है बच्चे सहज तरीके से, स्वाभाविक तरीके से भाषा को सीखते हैं। और ये बात किसने बोली थी, ये बात बोली थी आपकी चोम्स्की ने। अब बच्चों के दिमाग में क्या होता है, एक भाषा यंत्र होता है जिसके जरिए बच्चे भाषा का अर्जन सहज और स्वाभाविक रूप में करते हैं, ठीक है ना। तो हमें क्या करना है, हमें बच्चों को सिर्फ और सिर्फ वो भाषा प्रवेश उपलब्ध करवाना है, वो समर्थ भाषिक प्रवेश उपलब्ध करवाना है, ठीक है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, आंसर नंबर फर्स्ट। आगे देखिए, भाषा सीखने सिखाने का उद्देश्य है क्या है, देखिए आप, अपनी बात कहना सीखना, हाँ भाई कहीं ना कहीं सही है। आगे देखिए, दूसरों की बात समझना सीखना, हाँ ये भी आपका सही है। आगे देखिए, अपनी बात की पुष्टि के लिए तर्क देना, हाँ ये भी आपका हो सकता है, ठीक है भाई। विभिन्न परिस्थितियों में भाषा का प्रभावी प्रयोग करना, अब बताइए आप बेस्ट आंसर क्या है। मैंने बोला ना आपके सभी ऑप्शन सही हो सकते हैं, लेकिन हमें चुनना है बेस्ट। भाई नॉर्मल सी बात है, आपने यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या होगा, आंसर नंबर फोर होगा। जब आपने विभिन्न परिस्थितियां कह दी, विभिन्न स्थितियां आपने जब बोल दी, परिस्थितियां या स्थितियां बोल दी आपने, तो इसका मतलब क्या है, ऊपर वाले जो तीनों ऑप्शन थे इसके अंदर आ तो गए, आ गए ना। तो हमारा बेस्ट आंसर क्या होगा, आंसर नंबर फोर। आपको इस तरीके से सोचना है, इस तरीके से करना है, ठीक है। आगे देखिए, एक भाषा शिक्षक के लिए सर्वाधिक महत्वपूर्ण क्या होता है। देखिए, भाषा की पाठ्यपुस्तक, हाँ भाई हो सकती है, हमें नहीं पता है। भाषा का आकलन, हाँ ये भी हो सकता है। आगे देखिए, बच्चों को भाषा प्रयोग के अवसर उपलब्ध करवाना, हाँ ये भी हो सकता है। आगे देखिए, भाषा की त्रुटियों के प्रति कठोर रवैया अपनाना, ये तो नहीं हो सकता। भाई नॉर्मल सी बात, आप कठोर रवैया कभी नहीं अपनाओगे बच्चों के साथ, क्योंकि त्रुटियां क्या है, त्रुटियां सीखने में सहायक होती हैं। इससे बच्चों की थिंकिंग के बारे में पता चलता है कि वो किस तरीके से सोच रहे हैं। तो नॉर्मल सी बात है, फोर्थ भी आपका क्या हो गया, गलत हो गया। अब बचे आपके पास तीन, मैंने क्या बोला, बेस्ट चुनना है। और मैंने हमेशा आपसे बताया है, बच्चे को हम हमेशा सेंटर के अंदर रखेंगे, सेंटर के बीच में रखेंगे, तो सबसे बेस्ट आंसर क्या होगा? आंसर नंबर थ्री। क्योंकि हमें क्या करना है, बच्चों को भाषा के प्रयोग के अवसर उपलब्ध करवाने हैं। अगर बच्चों को अवसर ही नहीं मिलेंगे तो नॉर्मल सी बात है वो कैसे सीखेंगे, ठीक है। आगे देखिए, भाषा की एक कक्षा में एक शिक्षक बच्चों से क्या अपेक्षा करता है, यानी कि भाषा की कक्षा है तो जो शिक्षक है ना, जो टीचर है, वो क्या अपेक्षा करोगे बच्चों से? देखिए, बच्चे सवालों के बंधे बधाए जवाब दें। बंधे बधाए जवाब का मतलब है रट्टाफिकेशन, यानी कि रोट लर्निंग। उन्हें पता है, उन्होंने रट लिया आंसर को, ठीक है, और वही जवाब दे रहे हैं वो। आप ऐसा चाहोगे? नहीं भाई, ऐसा नहीं चाहोगे आप। आगे देखिए, संस-, संस्कृतनिष्ठ भाषा में ही जवाब दें, यानी कि संस्कृत में ही जवाब दें, ये भी आपका गलत है। बच्चे अपनी मातृभाषा का बिल्कुल भी प्रयोग न करें, ये भी क्या है आपका गलत है, क्योंकि नॉर्मल सी बात है, ये चीज़ तो बोली गई है। आपका एनसीएफ 2005 भी कहता है कि फिफ्थ क्लास तक मातृभाषा में प्रयोग कीजिए, और यहाँ तक कि आपकी जो एनईपी 2020 है, मैं ये सारे टॉपिक करवा चुका हूँ, उन्होंने तो यहाँ तक बोला है कि आप फिफ्थ क्लास तक भी, एट्थ क्लास तक भी, और इससे आगे भी अगर पॉसिबल होता है ना, तो आप मातृभाषा का ही यूज करवाइए बच्चे से, ठीक है। तो ये भी नहीं हो सकता। तो राइट आंसर क्या होगा? बच्चे सवालों के बंधे बधाए जवाब ना दें, नॉर्मल सी बात है, न दें। शिक्षक ये चाहेगा अगर बच्चे कुछ क्रिएटिव जवाब दें, ठीक है ना, बच्चे सोच समझ कर, लॉजिकल थिंकिंग करके, क्रिटिकल थिंकिंग करके जवाब दें, ठीक है। तो यहां पर हमारा आंसर क्या होगा? आंसर नंबर फोर। आगे चलते हैं, भाषा के व्याकरण की समझ को, यानी कि व्याकरण की समझ, भाषा में व्याकरण की समझ को देखिए संदर्भ परख प्रश्नों के माध्यम से आंका जाए। मैंने आपको संदर्भ परख बताया था, अब क्या होता है, चलिए पहले आप आगे ऑप्शन देख लीजिए, फिर देखते हैं। केवल वस्तुनिष्ठ प्रश्नों के माध्यम से आंका जाए, देखिए केवल आ गया ना, तो ये तो आपका गलत हो गया। आगे देखिए, केवल लघुत्तर प्रश्नों के माध्यम से आंका जाए, ये भी आपका क्या हो गया, गलत हो गया। आगे देखिए, निबंधात्मक प्रश्नों के माध्यम से आंका जाना चाहिए, ये भी क्या होगा आपका, गलत होगा। राइट आंसर क्या होगा, संदर्भ परक। मैंने बताया था संदर्भ परक का मतलब होता है at a time, at a situation, यानी कि परिस्थिति के अनुसार। तो संदर्भ परक का मतलब हो गया जब आप व्याकरण को करवा रहे हैं ना, जब आप किसी पाठ को पढ़ा रहे हैं ना, तो उस समय बीच में अगर व्याकरण का कोई तरीका आ गया, कोई नियम आ गया, कोई सिद्धांत आ गया, तो आप उसी समय बच्चे को उस चीज के बारे में बताएंगे, उस नियम के बारे में बताएंगे, ठीक है। मैंने जो दस वीडियो करवाई है वो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, एक भी ऐसा क्वेश्चन नहीं है जो वहां से बाहर जा रहा है, ठीक है। मैं आपको बोल रहा हूं ये चीज, तो वो मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो है, उनको आप देखिए अच्छे से, तीन से चार बार देखिए आप, ठीक है। आगे चलते हैं, प्रश्न पूछना, प्रतिक्रिया व्यक्त करना या परिचर्चा में भाग लेना, यानी कि ग्रुप डिस्कशन के अंदर, और वर्णन करना, ये सब क्या है? देखिए केवल शिक्षण पद्धति है, भाई आ गया ना केवल, तो ये तो आपका गलत हो जाएगा। आगे देखिए केवल साहित्यिक गतिविधियां हैं, ये भी क्या हो जाएगा, गलत हो गया। आगे देखिए भाषा आकलन के तरीके मात्र हैं, सिर्फ और सिर्फ तरीके ही हैं बस, ये बोल रहा है, तो ये भी क्या हो जाएगा आपका, गलत हो जाएगा। तो राइट आंसर क्या होगा, आंसर नंबर फोर, यानी कि भाषा सीखने, सिखाने तथा आकलन के तरीके हैं, दोनों शामिल हैं इसके अंदर। तो हमारा बेस्ट आंसर क्या होगा, आंसर नंबर फोर। आगे देखिए बहुभाषिक एवं बहुसांस्कृतिक कक्षा में, यानी कि नॉर्मल सी बात है, आपकी कक्षा में क्या है, डाइवर्सिटी है, तो आप डाइवर्सिटी से रिलेटेड जितने भी कंसेप्ट हैं वो सारे माइंड में रखिए। मैं करवा चुका हूं इन टॉपिक्स को, मैं फिर बोल रहा हूं, आप जाइए प्लेलिस्ट में और इन वीडियो को बार बार देखिए, ठीक है, एक भी कंसेप्ट आपका बाहर नहीं जा रहा है। ऑप्शन देखिए, बच्चों की मातृभाषा का सदैव प्रयोग किया जाना चाहिए। हाँ भाई, कहीं ना कहीं हो सकता है। आगे चलते हैं, बच्चों की मातृभाषा का प्रयोग वर्जित होना चाहिए, ये गलत है भाई, वर्जित हमें मना नहीं करना है। मैं अभी बताया ना, एनसीएफ 2005 ने भी और एजुकेशन पॉलिसी ने भी, जो आपकी न्यू एजुकेशन पॉलिसी आई है, नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020, उसमें भी तो बोला गया है कि मातृभाषा का यूज करवाइए आप बच्चे से, ठीक है, तो ये भी गलत हो गया। आगे देखिए, बच्चों की मातृभाषा को समुचित सम्मान दें, स्थान देते हुए मानक भाषा से भी परिचित कराना जाना चाहिए। हाँ, ये आपका हो सकता है। आगे देखिए, बच्चों को केवल मानक भाषा के प्रयोग के लिए पुरस्कृत करना चाहिए, ये भी आपका गलत है। मानक भाषा का मतलब हो गया स्टैंडर्ड भाषा, जो आप बच्चे को सिखाना चाहते हैं, सिर्फ और सिर्फ उसमें ही पुरस्कृत कीजिए तो गलत हो जाएगा। तो हमारा राइट आंसर यहाँ पर क्या होगा, बच्चों की मातृभाषा को समुचित सम्मान देते हुए, स्थान देते हुए आप बच्चे को मानक भाषा सिखाइए, यानी कि जो भाषा आप बच्चे को सिखाना चाहते हैं वो सिखाइए, लेकिन उसकी मातृभाषा को भी इग्नोर नहीं करना है, ठीक है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, आंसर नंबर थ्री। आगे चलते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा भाषा शिक्षण का उद्देश्य है? भाषा शिक्षण का उद्देश्य पूछा जा रहा है। देखिए, भाषा के व्याकरण सीखने पर बल देना, हाँ भाई कहीं ना कहीं हो सकता है। भाई मैं इसलिए बोल रहा हूं कहीं ना कहीं हो सकता है क्योंकि हमें बेस्ट ऑप्शन को चुनना है। इनको मैं गलत करने का तरीका भी बता दूंगा, लेकिन मैं बोल रहा हूं ना हमें बेस्ट ऑप्शन को चुनना है, तो इसलिए सभी ऑप्शन का पढ़ना जरूरी है, ठीक है। आगे देखिए, निजी अनुभवों के आधार पर भाषा का सृजनशील प्रयोग करना, हाँ ये भी आपका सही है। आगे देखिए, भाषा सीखते समय त्रुटियां बिल्कुल नहीं करना, ये आपका गलत है। पर नॉर्मल सी बात है, त्रुटियां तो स्वाभाविक स्वाभाविक हैं, एरर तो नॉर्मल सी बात है होंगे ही होंगे। अगर आप कुछ कर रहे हैं ना, कुछ सीख रहे हैं ना, तो गलतियां होनी तो आवश्यक है, वो तो होंगी ही होंगी, ठीक है। आगे देखिए, भाषा की बारीकी और सौंदर्य परख को या सौंदर्य बोध को सही रूप में समझने की क्षमता को हतोत्साहित करना, यहाँ पर प्रोत्साहित होता है ना तो ये सही हो जाता है, यहाँ पे बोले हतोत्साहित करना, ठीक है ना, प्रोत्साहित नहीं किया जा रहा, हतोत्साहित किया जा रहा है, यानी कि निराश किया जा रहा है, सैड किया जा रहा है, तो ये भी आपका क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। तो यहां पर हमारा राइट आंसर और बेस्ट आंसर कौन सा होगा, निजी अनुभवों के आधार पर भाषा का सृजनशील प्रयोग कर सके बच्चा। इसलिए हम बच्चे को क्या सिखाना चाहते हैं, भाषा शिक्षण सिखाना चाहते हैं, सिर्फ और सिर्फ व्याकरण पर जोर थोड़ी ना देना है हमें। तो ये भी क्या हो जाएगा आपका, गलत हो जाएगा। तो राइट आंसर क्या होगा, आंसर नंबर सेकंड। आगे चलते हैं, बच्चों की भाषा संबंधी क्रमिक प्रगति का लेखा जोखा रखना क्या कहलाता है। देखिए आप, बच्चों की भाषा संबंधी क्रमिक प्रगति का लेखा जोखा रखना खालिस्तान से ही संभव है। किससे संभव है, लिखित परीक्षा से। भाई ठीक है, कहीं ना कहीं हो सकता है, लेकिन गलत है।
मौखिक परीक्षा से, ये भी क्या है, गलत है। उत्तर पुस्तिकाओं से, ये भी क्या है आपका, गलत है। तो आपका राइट आंसर क्या होगा, पोर्टफोलियो। अब आपको पता होना चाहिए पोर्टफोलियो क्या होता है। मैंने आज असेसमेंट का पार्ट नंबर टू डाला है, ठीक है, और मैं आपको बता चुका हूं कुछ ये कॉमन टॉपिक होते हैं, जैसे एनसीएफ 2005 हो गया, ठीक है, आरटीई 2009 हो गया, ठीक है, असेसमेंट हो गया, ब्लूम्स टेक्सोनोमी हो गई। ये कुछ ऐसे टॉपिक है जो कॉमन है, आपकी हर जगह यूज होंगे ये, चाहे आप साइकोलॉजी पढ़िए, चाहे फिर आप पेडागोजी पढ़िए, किसी भी सब्जेक्ट की, हर जगह इनका यूज होना ही होना है, ठीक है। तो उसमें मैं आपको पोर्टफोलियो करवाऊंगा। तो पोर्टफोलियो क्या होता है पता है आपको? पोर्टफोलियो का मतलब होता है जो बच्चा होता है ना, बच्चा जब स्कूल में रहता है ना तो हर टीचर पोर्टफोलियो बनाता है, हर बच्चे का बनता है, और उसमें क्या होता है, उसकी पूरी डिटेल होती है, बच्चे का पूरा लेखा जोखा होता है, उसके साथ जो जो स्कूल में हुआ है, उसके मार्क्स वगैरह, उसकी मार्कशीट, हर चीज़ के बारे में डिटेल होती है उसकी पोर्टफोलियो के अंदर, ठीक है। तो आप ये समझिए, ये एक फाइल की तरह होता है पोर्टफोलियो, जिसमें बच्चे के बारे में कंप्लीट डिटेल होती है। और जब क्लास चेंज करता है ना बच्चा, मान लो थर्ड क्लास में है, जब फोर्थ क्लास में जाएगा तो थर्ड क्लास का जो टीचर है ना, ये पोर्टफोलियो फोर्थ क्लास के टीचर को सौंप देता है आगे, ठीक है। तो हमारा राइट आंसर यहां पर क्या होगा, आंसर नंबर थ्री, ठीक है। आगे चलते हैं, भाषा की पाठ्य पुस्तकें क्या हैं? देखिए, साधन है या फिर साध्य है, या फिर भाषा सीखने का एकमात्र संसाधन है, या फिर अभ्यास परक ही होनी चाहिए। तो ये भी आपका क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। भाई अभ्यास परक होने से थोड़ी ना काम चलेगा, हर क्वालिटी होती है भाषा की पाठ्य पुस्तक में। आगे देखिए, भाषा सीखने का एकमात्र साधन है या संसाधन है, ये भी गलत हो गया। बचा क्या हमारे पास, साधन और साध्य। मैंने आपको परसों जो प्रैक्टिस सेट करवाया था उसमें साध्य और साधन का मतलब बताया था मैंने। साध्य का मतलब क्या होता है, साध्य का मतलब मैंने बताया था लक्ष्य, यानी कि एम, ठीक है। जब हमारा कोई एम होता है ना, कोई लक्ष्य होता है ना, उसको बोलते हैं साध्य। तो भाषा के पाठ्य पुस्तक का हमारा एम थोड़ी ना है, हमें लक्ष्य थोड़ी ना है, ये क्या है, ये हमारा साधन है। यानी कि जब हम किसी चीज को सीखते हैं ना, उस लक्ष्य तक पहुंचने के लिए हमारा साधन के रूप में काम आती है पाठ्य पुस्तक। यानी कि साधन नहीं है, साध्य नहीं है ये, ये क्या है, साधन है, ठीक है। ये हमारा साध्य तक पहुंचने में क्या करती है, हेल्प करती है, ठीक है। आगे चलते हैं, बच्चों की भाषा के आकलन का सर्वाधिक प्रभावी तरीका कौन सा है? देखिए, भाषा का आकलन करना है हमें, यानी कि असेसमेंट करना है, तो उसमें क्या होता है बेस्ट तरीका? श्रुतलेख भी कहीं ना कहीं हो सकता है, लिखित परीक्षा, हाँ ये भी हो सकती है, प्रश्नों के उत्तर देना ये भी हो सकता है। अब आगे देखिए आप, फोर्थ नंबर आपका प्रश्न पूछना और पढ़ी गई सामग्री पर प्रतिक्रिया व्यक्त करना, यानी कि ये हमारा होगा बेस्ट आंसर, ठीक है। ऊपर वाले भी सही है लेकिन बेस्ट चुनना है हमें, याद रखना आप। आगे देखिए, भाषा अर्जन में महत्वपूर्ण है, क्या महत्वपूर्ण है? देखिए पाठ्यपुस्तक, हाँ भाई हो सकती है। भाषा का शिक्षक, हाँ ये भी हो सकता है। भाषा के विभिन्न रूपों का प्रयोग, ये भी हो सकता है। और भाषा का व्याकरण, हाँ ये भी कहीं ना कहीं सही है। लेकिन बेस्ट क्या होगा? भाषा के विभिन्न रूपों का प्रयोग करना। भाई नॉर्मल सी बात है, विभिन्न रूपों में सब कुछ आ जाता है। तो हमारा राइट आंसर और जो बेस्ट आंसर यहाँ पर होगा ना, वो होगा आपका भाषा का विभिन्न रूपों में प्रयोग करना। ठीक है, आगे चलते हैं। पत्र पत्रिकाएं भाषा सीखने में क्या होती हैं? देखिए साधक हैं या बाधक हैं या फिर त्रुटियों को बढ़ावा देती हैं या फिर बड़ों के पढ़ने की वस्तु हैं। तो गलत है, पत्र पत्रिकाएं छोटे बच्चे भी तो पढ़ सकते हैं ना, जैसे मैगजीन पढ़ रहे हैं वो त्रुटियों को बढ़ावा देती हैं, नहीं भी ऐसा तो नहीं है। बाधक हैं, बाधक भी नहीं होती। तो क्या बचा हमारे पास ऑप्शन? साधक हैं, यानी कि हेल्पफुल हैं, सहायक हैं। ठीक है ना। तो देखिए ये हमारे 15 क्वेश्चन थे पेडागोजी के, ज़्यादा समय भी नहीं लगता है। और आप जब अगर आप इनकी प्रैक्टिस अच्छे से कर लेते हो ना, तो आप खुद सोच कर देखिए, इतने ज़्यादा प्रैक्टिस सेट है 2011 से अब तक इतने एग्जाम आपके हो चुके हैं, आपको अलग से कोई मॉक टेस्ट करने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। इतने क्वेश्चन हो जाएंगे रिवाइज के लिए, अंडरस्टैंड के लिए। नॉर्मल सी बात है, आप 100% पूरे नंबर ही लोगे वहाँ पे। ठीक है, तो इसलिए मैं बोलता हूँ बार बार इन वीडियो को रिवाइज कीजिए और इनको आराम से देखिए। एक एक दिन निकलता जा रहा है। आप अगर ये सोचे ना आज नहीं कल, कल नहीं परसों, आपके माइंड में वो दिन होना चाहिए जिस दिन आपको एग्जाम में बैठना है और उस दिन के बारे में सोचते हुए आपको पढ़ना है। अगर आप प्रेजेंट की सोचेंगे ना तो नॉर्मल सी बात है आपका मन नहीं करेगा पढ़ने को। आप उस दिन के बारे में सोचें जिस दिन आप एग्जाम के अंदर बैठेंगे, ठीक है ना। तो हो सकता है तब आपका मन करे पढ़ने का। तो इसलिए मैं आपको बोल रहा हूँ, अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ इनको शेयर कीजिए, बाकी लोगों तक भी पहुंचाइए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आज के लिए सिर्फ इतना ही। Thank you.